नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल civil Construction Practice में। आज हम जानेंगे core cutting के बारे में, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। अगर आप core cutting करवा रहे हैं तो किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, आइए जानते हैं। core cutting एक टेक्निक है जिसका यूज़ करके आप कोई भी हार्ड मटेरियल में सिलिंड्रिकल सेक्शन या hole कर सकते हैं। यह प्रोसेस कॉमनली न्यू Construction और रिनोवेशन प्रोजेक्ट में यूज़ की जाती है, जैसे कि plumbing, drainage, electric की पाइप, केबल और ac की लाइन पास करने के लिए यूज़ में ली जाती है। एडवांटेज ऑफ core cutting, ये हमें एक प्रिसाइज क्लीन कट प्रोवाइड करती है बिना किसी प्रकार के स्ट्रक्चर को डैमेज करें। core cutting method पुरानी तकनीक से ज़्यादा फास्ट है। इसका यूज़ करके हम रोड की थिकनेस जान सकते हैं, रोड में यूज़ की गई मटेरियल की क्वालिटी और लेयर की थिकनेस की जानकारी इससे हमें मिल जाती है। डिसएडवांटेज ऑफ core cutting, यह प्रोसेस नॉइजी है, आवाज़ ज़्यादा आती है। ये प्रोसेस अप्लाई करने के लिए आपको प्रोफेशनल स्किल्ड ऑपरेटर की ज़रूरत होती है। अगर आप RCC में core करा रहे हैं तो आपको core cutting से पहले steel bar detector से एरिया स्कैन करना ज़रूरी है। steel bar detector से आप आपके मेन स्टील को कट होने से बचा सकते हैं। कई बार बिना चेक करे core cutting होने पर beam का स्टील कट हो जाता है, जिसके कारण आपका स्ट्रक्चर डैमेज हो जाता है। इस तरह से डैमेज के बचने के लिए एक स्किल्ड प्रोफेशनल ऑपरेटर से ही आपको core cutting करवाना चाहिए।
मार्केट में दो इंच से आठ इंच तक के core cutting अवेलेबल है। मैंने यह पाँच इंच का core आठ सौ रुपये में करवाया। आपके वहाँ क्या रेट है, कमेंट कीजिए। इस प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.